Hello everybody, a very good evening to all of you. Praveen Chaudhary यानी कि आपके पीसी बाबा का आप सभी लोगों को वापस से तहे दिल से नमस्कार। कल हमने एक छोटा सा वीडियो जो है वो यहाँ पे बनाया था जिसमें हमने आईसीएसआई से तीन रिक्वेस्ट जो है वो यहाँ पे रेज की थी कि सर अभी जो रिसेंट एक छोटा सा इशू यहाँ पे क्रिएट हुआ है जिसमें कि बच्चों के मार्क्स 74 से कट करके 24, 23 कर दिए गए और या फिर 68 से कट करके 33 कर दिए गए, तो इस चीज़ का एक संज्ञान जो है वो लिया जाए और जस्ट हमें यहाँ पे बता दिया जाए कि यहाँ पे जो प्रोसेस है वो किस तरीके से होता है, इसका क्लैरिफिकेशन अगर हमको मिल जाए ताकि पॉजिटिविटी के साथ में हम अपने करियर में आगे बढ़ पाए तो एक बहुत ही अच्छी चीज़ यहाँ पे हो जाएगी। दूसरा हमने यहाँ पे ये पूछा था कि सर क्या जो मार्किंग का स्कीम होता है वो किस तरीके से होता है, जो पेपर चेकिंग का स्कीम होता है वो किस तरीके से होता है, ताकि ये समझ में आ जाए कि हमें किस लेवल की प्रिपरेशन जो है वो यहाँ पे करनी होगी। और तीसरा हमने एक रिक्वेस्ट किया था कि रीचेकिंग जो है अगर उसका यहाँ पे एक ऑप्शन हम बच्चों को अगर यहाँ पे मिल जाए तो ये भी हमारे लिए एक अच्छी चीज़ जो है वो हो जाएगी। सबसे पहले मैं प्रेसिडेंट सर का यहाँ पे बहुत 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 धन्यवाद कहना चाहूँगा कि सर इतना प्रॉम्प्ट और इतना इमीडिएट आपने रिप्लाई जो वो यहाँ पे दिया है और बच्चे मेरे ख्याल से इस, इस रिप्लाई के बाद में एक पॉजिटिविटी के साथ में अपने पढ़ाई पे वापस से लग पाएंगे और जून 2023 के एग्जाम के लिए पूरे पॉजिटिव एनर्जी के साथ में हम आगे बढ़ पाएंगे। Thank you so much president sir and thank you so much ICSI कि हम बच्चों की जितनी भी यहाँ पे इश्यूज होते हैं इन इश्यूज को प्रॉम्प्टली हर बार रिप्लाई जो है वो यहाँ पे किया जाता है। तो गाइस जिन लोगों को यहाँ पे नहीं पता होगा मैं आप सभी लोगों को यहाँ पे बता देना चाहूंगा कि आज हमारे आईसीएसआई के प्रेसिडेंट सर ने एक वेबिनार यहाँ पे लिया था और उस वेबिनार के अंदर सारी चीज़ों के बारे में डिस्कशन जो है वो किया गया और उसी के साथ में जो हमारा यहाँ पे कंसर्न था उसके बारे में भी बातें जो है वो करी गई। और उन बातों के अंदर प्रेसिडेंट सर ने यहाँ पे क्लियरली यहाँ पे बता दिया कि जो पेपर चेकिंग का स्कीम रहता है इट इज नॉट लाइक कि भैया ब्लंटली कैसे भी चेक कर दिए जाते हैं, पूरा प्रोसीजर जो है वो यहाँ पे रहता है जिसके बेसिस पे एक काइंड ऑफ लगा लीजिएगा कि एवरेज जो है वो रहता है। और अगर उससे बहुत ज़्यादा मार्क्स ज़्यादा आए होंगे या बहुत ही मार्क्स अगर कम आए होंगे तो उसका वापस से एक इंडिपेंडेंट चेकिंग जो है वो बोले वहाँ पे किया जाता है और अकॉर्डिंगली वहाँ पे करेक्शन वगैरह जो होगा वो किया जाएगा। इसका मतलब बोले ये हुआ कि जिस बच्चे के मार्क्स 74 से कट करके 23 किए गए या जिस बच्चे के मार्क्स 68 से कट करके 33 किए गए या काफी सारे ऐसे भी बच्चे थे जिनके जो मार्क्स हैं 23 से कट करके 50 भी किए गए और, और on the basis of wisdom of the wisdom of the evaluator वहां पे जो मार्क्स है या तो बोले बहुत ही लीनियंसी के साथ में चेक किए गए और ज्यादा दे दिए गए और या तो फिर बहुत ही ज्यादा स्ट्रिक्टनेस के साथ में चेक किए गए और बहुत ही कम मार्क्स जो है वो बोले वहां पे दे दिए गए थे, जिनका आगे चल के बाद में क्या किया गया, करेक्शन जो है वो किया गया। यानी कि अकॉर्डिंगली अगर बात अपन यहाँ पे करेंगे तो जो मार्क्स बोले आपको वहां पे करेक्शन करके दिए गए हैं तो वो जस्टिफाइड है वहां पे, right. So thank you so much sir. And, uh, बच्चों को मैं यहाँ पे वापस से कहना चाहूंगा कि आईसीएसआई अगर हम बात यहाँ पे करेंगे या सीएस प्रोफेशन अगर बात हम यहाँ पे करेंगे तो ये एक बहुत ही प्रॉमिसिंग वाला हमारा कोर्स है।
बहुत ही अच्छा वाला कोर्स यहाँ पे है, जिसमें अगर मैं ग्रोथ एंड डेवलपमेंट की बात करूंगा तो सर इसमें अभी बहुत ग्रोथ और बहुत डेवलपमेंट जो है वो हासिल करना बाकी है, राइट। तो पूरे पॉजिटिव एनर्जी के साथ में हमें वापस से जून 2023 के एग्जाम के लिए पढ़ाई जो है वो स्टार्ट कर देनी चाहिए। और जैसा कि प्रेसिडेंट सर ने यहाँ पे कहा कि जो सोशल मीडिया के ऊपर नेगेटिविटी चलती है उन सारी चीज़ों को दूर करके अगर सीधा अपन पढ़ाई पे फोकस जो है वो करेंगे और जेन्युइन वाले कंसर्न जो है वो अगर अपन डायरेक्टली आईसीएसआई को मेल करेंगे तो ऐसे केस में आपके प्रॉब्लम को सॉल्व भी किया जाएगा और आप उन नेगेटिविटीज को अवॉइड करके अपनी पढ़ाई पे ध्यान जो है वो भी आप प्रॉपर्ली दे पाओगे, राइट। तो इसी मैसेज के साथ में आप अपनी पढ़ाई जो उस पर ध्यान दीजिएगा। और हाँ, एक बात और, ये पूरे सेशन के अंदर जो जो टेक्निकल वाली बातें हैं उन बातों के ऊपर हम लोगों ने यहाँ पे कुछ की पॉइंट जो है वो यहाँ पे बनाए, राइट, जिनके बारे में इसी वीडियो के अंदर आगे अभिजीत जायसवाल सर जो है वो आपको बताएंगे कि कौन सी कौन सी बातों को यहाँ पे आपको ध्यान रखना होगा और पॉजिटिव एनर्जी के साथ में जून 2023 के एग्जाम के लिए प्रिपरेशन जो है वो हमें करना होगा, राइट। चलिए over to Abhijit sir.
Thank you Praveen sir. तो आइए गाइस देखते हैं पूरे मीटिंग के, पूरे वेबिनार के क्या की हाइलाइट्स थे एंड क्या क्या टेक्निकल इन्फॉर्मेशन हमारे ऑनरेबल प्रेसिडेंट साहब ने बताई है, राइट। तो उन्होंने सबसे पहले कहा कि भाई आईसीएसआई का जो पेपर का सेट करना, उसको वैल्यूएशन करना, उसका चेकिंग, रीचेकिंग, सारी चीज़ों का एक रोबस्ट सिस्टम है ना। सबसे पहले अगर हम देखें कि पेपर्स कैसे सेट होते हैं तो हमारे ऑनरेबल प्रेसिडेंट साहब ने बताया कि पेपर सेट करने के लिए आईसीएसआई पूरे इंडिया से फैकल्टीज़ को और रिसोर्स पर्सन जो है उनको बुलाता है। सबसे पहले आईसीएसआई में जाते हैं, राइट, वो लोग फिर पेपर सेट करते हैं और ये पूरे प्रोसेस को तीन से पाँच दिन लगते हैं गाइस। ये पूरे प्रोसेस को अगर हम देखें तो तीन से पाँच दिन लगते हैं, राइट। सबसे पहला ये पूरा काम होने के बाद में फिर पेपर आपका सेट होता है, टेक्स थ्री टू फाइव डेज। अब आती है बात वैल्यूएशन की। आप में से कई सारे बच्चों ने ये मैसेज किया कि सर मैंने तो ये देखिए गाइडलाइन आंसर के हिसाब से ही आंसर लिखा है, है ना, आपने मैसेज भेजा था कि गाइडलाइन आंसर के हिसाब से ही आंसर भेजा है सर, ये रहा गाइडलाइन, बट स्टिल मुझे मार्क्स नहीं मिले सर, ऐसा क्यों हुआ? तो भाई आईसीएसआई जो है ना वो वैल्यूएशन पे टोटली डिपेंड करता है किसके ऊपर सर? इवैल्यूएटर के विजडम के ऊपर में। आईसीएसआई वैल्यूएशन के लिए पूरा टोटली डिपेंड करता है किसके ऊपर सर? जो वैल्यूएशन, वैल्यूएशन करने वाला इवैल्यूएटर है उनके विजडम के ऊपर में डिपेंड करता है। आईसीएसआई कभी भी उनके वैल्यूएशन को चैलेंज नहीं करता है। हाँ, आईसीएसआई उनको गाइडलाइंस ज़रूर देता है, आईसीएसआई उन्हें गाइडलाइंस ज़रूर देता है। एंड इसके बाद में आईसीएसआई क्या करता है गाइस, जो आपके फेवर में जाती है चीज़ें। देखिए आपको एक समझाने के लिए बताता हूँ, आईसीएसआई क्या करता है, जितने भी पेपर्स करेक्ट हुए हैं, जितने भी पेपर्स करेक्ट हुए, let us take an example कि भाई साहब आप लोगों का जेआईजीएल, है ना। जीआईजीएल की जितनी कॉपीज करेक्ट हुई है उनका एवरेज निकालता है, है ना। ये भी हमें प्रेसिडेंट साहब ने समझाया कि भाई साहब आईसीएसआई जितनी भी कॉपीज करेक्ट होती है हर एक पेपर की, उनका एक एवरेज निकालता है। और मान के चलिए अगर वो एवरेज आता है कितना, 50, कितना एवरेज आया है, अगर 50 एवरेज आता है तो इसकी तीन पॉसिबिलिटीज रह सकती है। जिन जिन वैल्यूएटर्स इवैल्यूएटर्स को पेपर्स दिए गए हैं वो सबके एवरेज मार्क्स देखते हैं, ठीक है। आपने एक एवरेज निकाला पूरे पेपर्स का, मान लीजिए अगर दस हज़ार लोगों ने, पाँच हज़ार लोगों ने एग्जाम दिए हैं तो पूरे पाँच हज़ार जे आई जी एल के पेपर्स का एवरेज निकाला जाता है और वो अगर आया है फिफ्टी, ठीक है। अब इसमें क्या होगा, इसमें जो वैल्यूएटर्स को पेपर्स दिए गए हैं ना, इवैल्यूएटर्स को, उनके मार्क्स का एवरेज निकाला जाता है, ठीक है। अब इसमें मान लीजिए किसी एक्स पर्सन ने जो पेपर्स चेक किया है उनका एवरेज, उनके पेपर्स का एवरेज अगर जो नॉर्मल एवरेज निकला है उससे ज्यादा आता है, ठीक है, या फिर उससे बहुत कम आता है, तो उस केस में ये फिर से क्या करते हैं, इंडिपेंडेंट इवैल्यूएटर को पेपर्स रीचेकिंग के लिए दे देते हैं, फिर से री इवैल्यूएशन के लिए पेपर्स जाते हैं, ये आईसीएसआई खुद कर देता है। और अगर एवरेज मार्क्स जो निकले उसके आसपास ही रहते हैं मार्क्स कोई इवैल्यूएटर के, तो उसको आगे बढ़ाया जाता है, ठीक है। ये आईसीएसआई का इस बार का डेटा है गाइस, जो तीसरी चीज मैं आप लोगों के साथ में शेयर करूंगा। ग्यारह ऐसे इवैल्यूएटर्स थे जिनके मार्क्स या तो एवरेज से ज्यादा आए थे या तो एवरेज से कम आए थे। देखिए अगर एवरेज मार्क्स से ज्यादा आए हैं इसका मतलब क्या है, उन लोगों ने बहुत लीनियंट चेकिंग किया है। अगर एवरेज मार्क जो रखा था फिफ्टी मार्क्स रखा था, उससे अगर कम आया है इसका मतलब वो इवैल्यूएटर्स ने बहुत स्ट्रिक्ट चेकिंग किया है, तभी मार्क्स कम आए हैं, है ना। तो भाई अगर हम देखें तो ऐसे ग्यारह इवैल्यूएटर्स थे जिनके या तो मार्क्स ज़्यादा थे या फिर जिनके मार्क्स कम थे, ठीक है। अब उनमें से भी अगर आप देखें तो रीचेकिंग में कितने गए हैं, रीचेकिंग में टोटल एटीन हंड्रेड थर्टी थ्री पेपर्स जो हैं वो गए। कितने गए हैं, एटीन हंड्रेड थर्टी थ्री पेपर्स। उसमें से अगर आप देखो तो रीचेकिंग होने के बाद में सेवेंटी वन केसेस में मार्क्स बढ़े हैं, सेवेंटी वन परसेंट केसेस जो है, सॉरी सेवेंटी वन परसेंट केसेस जो है उनमें मार्क्स बढ़े हैं। ट्वेंटी टू परसेंट ऐसे केसेस थे जिसमें कि मार्क्स कम हुए हैं और सर सेवन परसेंट ऐसे लोग थे जिनमें कि कोई चेंज नहीं आया, राइट। अब सर सेवेंटी वन परसेंट मतलब नौ ऐसे वैल्यू, वैल्यू, वैल्यूअर्स थे या इवैल्यूएटर्स थे जिन लोगों ने बहुत स्ट्रिक्ट चेकिंग किया है, मतलब उन लोगों को किसी को नौ मार्क मिला है, किसी को अठारह मार्क मिले हैं और वो रीचेकिंग होने के बाद में फोर्टी, फिफ्टी, फिफ्टी फाइव ऐसे चले गए, ठीक है। तो नौ ऐसे लोग थे जिन लोगों ने बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट चेकिंग की है। एंड आप लोग जो सोशल मीडिया पे जो पेपर्स देख रहे थे वो दो लीनियंट चेक करने वाले इवैल्यूएटर्स का था। तो उन्होंने क्या किया, बहुत ज़्यादा लीनियंटली मार्क्स दिए थे ना, बिकॉज बहुत ज़्यादा लीनियंटली मार्क्स दिए थे तो उसको रिवैल्यूएशन में सही किया गया। तो रिवैल्यूएशन में सही करने के बाद में वो मार्क्स जो हैं वो कम हुए, है ना। तो जिन्होंने स्ट्रिक्ट चेकिंग की थी उसको ज़्यादा मार्क्स दिए गए, मार्क्स बढ़ाए गए। जिनकी जो है भाई बहुत ज़्यादा लीनियंट चेकिंग हुई थी उनके मार्क्स जो है वो कम कर दिए गए।
ठीक है। तो भाई ये हुआ है। एंड आप लोगों को चिंता करने की ज़रूरत क्यों नहीं है? आप लोगों को चिंता करने की ज़रूरत इसीलिए नहीं है क्योंकि ऐसे इवैल्यूएटर्स जिनका ये एवरेज मार्किंग से कम या ज़्यादा आता है, जो कि एज पर आईसीएसआई के गाइडलाइंस you know उनके तौर पे मार्क्स नहीं देते हैं, तो भाई साहब आईसीएसआई क्या करता है, उनको अगली बार इवैल्यूएटर्स के तौर पे नहीं रखता है, ठीक है। सो भाई साहब आपको बिल्कुल भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आफ्टर ऑल क्या होता है भाई, जैसे हमारे मम्मी होते हैं ना, वैसे ही आईसीएसआई है हम लोगों के लिए, है ना, आपके लिए, सबके लिए आईसीएसआई वैसे ही है। जैसे किसी बच्चे को कुछ तकलीफ होती है तो आई मम्मी कैसे एकदम तुरंत आती है, है ना, मलम पट्टी लेकर, वैसे ही अगर हम देखें तो भाई आप, है ना, आप लोग को अगर तकलीफ है तो आईसीएसआई ने तुरंत आप लोगों को जवाब दिया है, ठीक है। सब सारे टीचर फ्रेटर्निटी ने क्या किया था, आईसीएसआई को एक रिक्वेस्ट किया, है ना, as a, as an elder brother, as an elder sister, भाई अरे मम्मी देखो क्या हुआ है, तो आईसीएसआई ने तुरंत आपको उसका जवाब दिया है। ऐसा नहीं है भाई कि आपको उसके लिए कुछ धरना करना पड़ रहा है या कुछ और करना पड़ रहा है, ये नहीं है। आईसीएसआई हमेशा आपको जवाब देता है। तो भाई साहब आप लोग को एक चीज़ मैं बोलूँगा कि आपका आंसर ऐसा रहना चाहिए कि भाई आप छाती ठोक कर बोलो कि भाई कोई भी पेपर चेक कर ले, मेरे मार्क्स कम नहीं हो सकते, ये आपका आंसर होना चाहिए। You should be so sure कि भाई मेरे को अगर एग्जेम्पशन मिल रहा है मतलब मिल रहा है। आप एक बंदे से चेक करवा लो, आप दूसरे से चेक करवा लो, आप तीसरे से चेक करवा लो, आप चौथे से चेक करवा लो, इट डजेंट मैटर। तो you should be so confident, you should be so well prepared, right. तो भाई साहब CSCARTINDIA आपके साथ में पहले भी था, अभी भी है और हमेशा रहेगा, ठीक है। मुझे आप लोगों से ये चाहिए कि आप लोगों का क्या थॉट है, क्या अभी सब सही है, क्या आप लोगों को डरने की जरूरत है? मेरे हिसाब से आप लोगों को डरने की जरूरत नहीं है, हमें प्रिपरेशन उतनी बढ़िया रखनी है। और दूसरी बात भाई साहब, CSCART आपके साथ में है, रिवीजन सीरीज चालू है, तो आप लोगों को रिवीजन सीरीज रोज अटेंड करनी है। अभी भी मौका है, अभी भी मौका है कि हमें गिव अप नहीं करना है, है ना। भाई साहब डूबता वही है जो कि हाथ पैर मारना छोड़ दे, ये ध्यान रखना, ठीक है। हारता वही है जो हार मान ले और कोशिश करना छोड़ दे, तब इंसान की हार होती है। मुझे यह पता है कि मेरे बच्चे हार मानने वालों में से नहीं है, तो नेवर गिव अप। हम आपके साथ थे, CSCARTINDIA आपके साथ में है और हमेशा रहेगा। रिवीजन सीरीज चालू है, रोज रिवीजन करो, गारंटी देता हूं आप लोगों का एग्जाम के पहले बहुत बढ़िया तरीके से सिलेबस जो है वो पढ़ के हो जाएगा, बहुत बढ़िया तरीके से, इसकी गारंटी है, ठीक है। करो भाई, मेहनत करो, हम आपके साथ में, बिकॉज ताली जो है ना दोनों हाथ से बजेगी, एक आपका हाथ है, एक हमारा हाथ है, ठीक है। तो भाई तैयार हो जाओ, इस बार फोड़ देंगे। और मैं ये कहता हूं कि आप लोगों का ये कॉन्फिडेंस रहना चाहिए कि मार्क्स भाई पेपर कोई भी चेक करे, कितने भी लोग चेक करें, मुझे उतने मार्क्स मिलने ही वाले हैं। मुझे आप लोगों का ये कॉन्फिडेंस चाहिए। तो क्या थॉट्स है आपके इसके ऊपर में, आप लोग मुझे बताएंगे कमेंट सेक्शन में। आर यू गाइज रेडी? क्या आप लोग तैयार हैं? क्या आप लोग ये चाहते हैं कि भाई मार्क्स कुछ भी रहे, हम तो है भाई तैयार, ठीक है। सो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा क्या आपके थॉट्स हैं। I will see you very soon, take care, just remember to be kind and spread love in this world and love your parents. इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ में। Take care, bye bye.